हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका book hoppers में। आज हम एनसीईआरटी क्लास फोर्थ हिंदी का पाठ करेंगे जिसका नाम है thap roti thap daal. तो चलिए शुरू करते हैं। पर्दा खुलने पर बच्चे खेलते हुए दिखाई पड़ते हैं। अब पर्दा खुलने पर ये जो आपका पाठ है ये एक नाटक है जिसको कि स्टेज पर परफॉर्म करना होता है। इस नाटक के लिए बच्चे अभिनय करेंगे। अभिनय करने के लिए वे रंगमंच रंगमंच बोलते हैं स्टेज को। वहाँ पर सब बच्चे हैं, वे क्या कर रहे हैं? वे खेल रहे हैं। सब बच्चे हल्ला मचाते हंसते हुए बड़े उत्साह के साथ खेल रहे हैं। उत्साह मतलब जोश के साथ वे वहाँ पर खेल रहे हैं। अचानक मुन्नी अपने घर से भागी भागी वहाँ आती है और नीना को पुकारती है। नीना खेल छोड़कर सामने एक किनारे पर आ जाती है। पीछे बच्चों का खेल चलता रहता है। अब जो मुन्नी है वो आवाज़ लगाती है किसको? नीना को। और नीना जो कि बच्चों के साथ खेल रही थी वो खेल छोड़कर एक किनारे पर एक कोने पर आकर खड़ी हो जाती है और बाकी बच्चे अपना खेल खेलते रहते हैं। अब आगे का अभिनय कैसे है? मुन्नी कहती है पुकार कर, ओ नीना, नीना सुन। नीना पास आते हुए कहती है, क्यों, क्या बात है मुन्नी? तो मुन्नी कहती है, देख नीना, आज मैंने अम्मा से आटा, घी, दाल, दही, साग, चीनी, मक्खन सब चीज़ें ले ली हैं, चल रोटी का खेल खेलेंगे। तो मुन्नी नीना से कह रही है कि आज मैंने अम्मा से दाल, घी, दा दही, साग, चीनी और मक्खन ये सारी चीज़ें ले ली हैं, तो चलो हम रोटी का खेल खेलेंगे। तो नीना कहती है, हाँ खूब मज़ा आएगा, चलो उन लोगों को भी बुला ले, उन लोगों को जो बच्चे पीछे खेल रहे हैं उन्हें भी बुला ले। तो ताली बजाकर बुलाती है उनको, अरे चुन्नू सुनो, अब इस खेल को खेलते बहुत देर हो गई, चलो अब रोटी का खेल खेले। तो नीना कहती है आवाज़ लगाते हुए, ताली बजाकर बच्चों को बुलाती है कि चुन्नू सुनो, ये जो तुम खेल खेल रहे हो इसे खेलते हुए काफ़ी देर हो गई है, अब हम रोटी का खेल खेलेंगे। तो सब कहते हैं हाँ हाँ यह ठीक है। फिर मुन्नी कहती है, अच्छा अच्छा चलो, देख चुन्नू, तू और टिंकू बाजार से साग सब्जी लाने का काम करना। अब सब बच्चे अपना अपना काम बांट रहे हैं। तो मुन्नी कहती है चुन्नू से कि चुन्नू और टिंकू दोनों बाजार जाएंगे और वहाँ से सब्जी लेके आएंगे।
नीना कहती है, नहीं मुन्नी, इन दोनों से दाल बनवाएंगे, जब इनसे आग तक नहीं जलेगी तब मज़ा आएगा। अब मुन्नी उनसे चाहती थी कि वो बाज़ार से साग सब्जी लाए, लेकिन नीना कहती है कि साग सब्जी नहीं, इनसे हम दाल बनवाएंगे और जब ये आग ही नहीं जला पाएंगे और दाल कैसे बनाएंगे, तब मज़ा आएगा। तो चुन्नू कहता है, तो क्या तू समझती है कि हम आग नहीं जला सकते? चल रे टिंकू, आज इन्हें दाल बनाकर दिखा ही देंगे, क्यों? तो चुन्नू कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि हमें आग जलाना आता नहीं है? आग जलाना हमें आता है और हम तुम्हें दाल बनाकर दिखाएंगे। तो टिंकू कहता है, हाँ हाँ दोस्त, देख लेंगे। फिर मुन्नी कहती है, तो सरला तू क्या करेगी? सरला कहती है, भाई मैं तो दही का मट्ठा चला दूंगी। मतलब मटके में जो दही है उसमें रई चला के, रई जिसको कि मट्ठे को मथते हैं, वो चला के दही से मट्ठा बना देगी। मुन्नी फिर पूछती है तरला से, और तरला तू? तरला कहती है, मैं मैं तेरे संग रोटी बनाऊंगी। तो सब बच्चे यहाँ पर अपना काम बांट रहे हैं। नीना कहती है, ठीक है, मैं बिल्ली बन जाती हूँ। अब नीना बिल्ली बन जाती है। खूब मज़ा आएगा, तुम्हारी सारी चीज़ें मैं खाऊंगी। मट्ठा चलाने की हांडी लेकर अभिनय के साथ सरला और तरला रंगमंच पर आती हैं। फिर गगरी उतारने का और रई से मट्ठा चलाने का अभिनय करती है। एक बच्चा रोता हुआ माँ के पास आता है, वह उसे मक्खन देने का अभिनय करती है। अभिनय कहते हैं एक्टिंग को। तो यहाँ पे जो भी कुछ हो रहा है वो सब एक्टिंग हो रही है। सब बच्चे अभिनय कर रहे हैं रंगमंच पर, मतलब वो स्टेज पर हैं और अभिनय कर रहे हैं। तो ये मटकी है, ये जो आप उसमें डंडा देख रहे हैं ये रई है जिससे कि मट्ठा बनाया जाता है। और प्यार से पास बैठाकर फिर मट्ठा चलाने लगती है। मुन्नी दौड़ कर आती है, मट्ठा देखने का अभिनय करती है और मुन्नी कहती है, वाह खूब चलाया मट्ठा, देखूं यह मीठा या खट्टा। सरला कहती है, क्या देखेगी इस मट्ठे का बढ़िया स्वाद, खाकर सब करते हैं याद। चुन्नू टिंकू कंधे पर बोझ रखते हुए आते हैं, क्योंकि वे दोनों बाजार गए थे सब्जी लेने, तो अब वो एक्टिंग कर रहे हैं कि वो अपने कंधे पर कुछ वजन लेकर आए हैं। तरला कहती है, यह लो, चुन्नू टिंकू आए, देखिए क्या तरकारी लाए। तरकारी मतलब सब्जी। तो तरला कहती है कि चुन्नू और टिंकू आ गए हैं, देखते हैं कि वो क्या सब्जी लेकर आए हैं। तो चुन्नू बोझ उतारते हुए कहता है, ओहो पीट रही है दुख। टिंकू कहता है, मुझको लगी करारी भूख।
तो मुन्नी मुंह मटकाते हुए कहती है, बच्चू जी भूख लगने से क्या होगा, अब पहले तुम आग जलाओ और हांडी में दाल पकाओ। तो मुन्नी टिंकू से कहती है कि भूख लगने से कुछ नहीं होगा, पहले तुम्हें आग जलानी है और दाल पकानी है। तो चुन्नू कहता है, अरे हाँ चल जल्दी से दाल पकाएं, बड़ियों का भी स्वाद चखाएं। तो चुन्नू कहता है कि ठीक है दाल पकाते हैं और तुम्हें बड़ियों का स्वाद भी चखाएंगे। दोनों आग जलाने, फूंक मारने और धुएं की वजह से आए आंसू पोंछने का अभिनय करते हैं। फिर दाल और बड़ी पकाते हैं। करछी से दाल चलाकर चखते हैं कि उंगली जल जाती है। उंगली जलने का अभिनय के साथ साथ मुन्नी पास आकर इन्हें देखती है। तो मुन्नी पास आकर उनकी दाल को देखते हुए कहती है, टिंकू ने पकाई बड़िया, चुन्नू ने पकाई दाल, टिंकू की बड़िया जल गई, चुन्नू का बुरा हाल। तरला तथा अन्य सहेलियां एक ओर से आती हैं। हाथ कमर पर इस प्रकार रखा है जैसे हाथ में डलिया हो, डलिया मतलब टोकरी। आकर बैठ जाती हैं, फिर गाकर रोटी पकाने का अभिनय करती हैं। लड़कियां कहती हैं, thap roti thap daal, खाने वाले हो तैयार। ये पंक्तियां दो बार गाई जाने के बाद चुन्नू और टिंकू के दोस्त एक पंक्ति में एक के पीछे एक कदम बढ़ाते हुए बड़ी शान के साथ आकर एक ओर बैठ जाते हैं। फिर लड़कियों की ओर हाथ फैलाकर मांगते हुए गाकर दो बार कहते हैं। चुन्नू कहता है, लाओ रोटी लाओ दाल, लाओ खूब उड़ाए माल। लाओ रोटी लाओ दाल, लाओ खूब उड़ाए माल। तो ऐसा वे दो बार कहते हैं। मुन्नी और तरला की सहेलियां रोटी की डलिया उठाने का अभिनय करती हुई एक पंक्ति में लड़कों के पास आकर उन्हें रोटी देने के अंदाज में दो बार गाकर कहती हैं। क्या कहती हैं वे दो बार गाकर? ले लो रोटी ले लो दाल, चक्कर हमें बताओ हाल। ले लो रोटी ले लो दाल, चक्कर हमें बताओ हाल। और चुन्नू और बाकी बच्चे जो कि खाना खाने के लिए बैठे हैं वो चिढ़ाकर कहते हैं खट्टा। पर जैसे ही मुन्नी गुस्से से उनकी ओर देखती हैं तो वे कहते हैं नहीं मीठा, खट्टा नहीं मीठा। तो चुन्नू और उसके दोस्त पहले तो बोलते हैं खट्टा, लेकिन जब मुन्नी गुस्से से उनकी तरफ देखती है तो वे कहते हैं नहीं नहीं मीठा, खट्टा नहीं मीठा। खाने का अभिनय करते हैं, खट्टा मीठा खट्टा मीठा, खट्टा मीठा खट्टा मीठा, ऐसा वे कुछ रुक कर कहते हैं।
अब सब बच्चे क्या कहते हैं? आधी खाएं आधी रखे, अब सो जाएं उठकर चखे। तो बच्चे कहते हैं कि आधा हम खा लेते हैं अभी और आधा अपना बचा कर रख देते हैं, अभी हम सो जाते हैं और उठने के बाद फिर खाएंगे। अब क्या होता है, सब बच्चे सो जाते हैं। अचानक बिल्ली की म्याऊं सुनाई पड़ती है। बिल्ली की जो आवाज़ होती है म्याऊं, वो सुनाई पड़ती है। बिल्ली का प्रवेश होता है। वह चारों ओर देखती है तो होठों पर जीभ फेर कर बड़ी खुश होकर कहती है, क्या कहती है बिल्ली? ओहो मक्खन कितना सारा, झट से चटकर करूँ किनारा। तो मक्खन को देखकर बिल्ली कहती है कि बहुत सारा मक्खन है, इसको मैं फटाफट खाकर यहाँ से चली जाती हूँ। आगे बढ़कर ऊपर उछलती है, छींके पर से कुछ चीज़ लेने का अभिनय करती है। अब छींका क्या होता है? जो ये टोकरी जैसा एक टंगा हुआ है, ये होता है छींका। है छींके पर यह क्या रखा, आन रही क्या अगर न चखा। तो बिल्ली कहती है कि छींके पर पता नहीं क्या रखा है और अगर मैंने इसको नहीं खाया तो मेरी कोई इज्जत नहीं। आन मतलब इज्जत। हाथ बढ़ाकर रोटी निकालते हुए, अब छींके में रोटी रखी थी तो बिल्ली क्या करती है, रोटी निकालती है। रोटी कैसी गरम गरम है, घी से चुपड़ी नरम नरम है। फिर खाते हुए आगे बोलती है, मक्खन रोटी चावल दाल, जी भर खाया कितना माल। और देखो वह मुन्नी चुन्नू टिंकू सारे, खर्राटे भर रहे बेचारे। अब चुपके से सरपट जाऊं, आलसियों को सबक सिखाऊं। तो बिल्ली सब कुछ खा जाती है और फिर कहती है कि ये तो सोए हुए हैं, अब मैं चुपके से चली जाती हूँ और इन आलसियों को सबक सिखाती हूँ। म्याऊं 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 करते हुए बिल्ली वहाँ से चली जाती है। बिल्ली जाती है, अंगड़ाई लेकर सरला उठती है और मक्खन के बर्तन को खाली देखकर आश्चर्य से चिल्लाते हुए कहती है, क्या कहती है सरला? ओरे चुन्नू टिंकू भाई, कहाँ है मक्खन और मलाई। टिंकू को और चुन्नू और टिंकू कहते हैं कि मक्खन मलाई कहाँ है। मुन्नी चौंक कर उठते हुए कहती है, अरे जरा छींके तक जाना और रोटी का पता लगाना। हाय रे, ना रोटी ना दूध मलाई, लगता है बिल्ली ने खाई। अब उन्हें बिल्ली के ऊपर शक होता है कि ये हमारी जो रोटी थी वो बिल्ली ही खा गई है। एक बच्चा कहता है, बिल्ली आई आधी रात, खा गई रोटी खा गई भात। दूसरा बच्चा कहता है, क्या कहा, बिल्ली आई आधी रात, खा गई रोटी खा गई भात। टिंकू कहता है, चलो बिल्ली को ढूंढ मचाए, फिर चोरी का मजा चखाए। तो सब बच्चे कहते हैं ठीक ठीक। बच्चे मिलकर बिल्ली को ढूंढने जाते हैं। कुछ बच्चे अंदर जाते हैं, बाहर जा आते हैं, कुछ रंगमंच पर सामने की ओर देखते हैं, कभी बैठकर नीचे झुककर देखते हैं और कहीं न मिलने का हाव भाव प्रकट करते जाते हैं। तभी तरला सरला चीख कर कहती है। तो यहाँ पर सब बच्चे बिल्ली को ढूँढने ढूँढने का अभिनय कर रहे हैं, वे इधर उधर देख रहे हैं और ऐसा दिखा रहे हैं कि उनको बिल्ली कहीं नज़र नहीं आ रही है। तभी सरला और तरला चीखते हुए बोलती है, यह लो, मिल गई बिल्ली, मिल गया चोर। बिल्ली घबराई हुई सी रंगमंच पर आती है, सब उसे पकड़ते हैं। तो सब कहते हैं, करो पिटाई इसकी जोर। हंसकर मारने का अभिनय सब करते हैं। बोल, अब खाएगी मेरी रोटी, अब खाएगी मेरी दाल। बिल्ली कहती है, हाँ खाऊंगी सौ सौ बार, जो सोओगे टांग पसार। तो बिल्ली कहती है, हाँ बिल्कुल खाऊंगी, अगर तुम ऐसे ही सोओगे तो मैं पक्का तुम्हारी रोटी और दाल खाऊंगी। यह कहकर बिल्ली भागने का प्रयत्न करती है, पर सब बच्चे उसे घेर लेते हैं। तीन चार बार ऐसा करने के बाद बिल्ली घेरा छोड़कर भाग जाती है और सारे बच्चे पकड़ो पकड़ो का शोर मचाते हुए उसके पीछे भागते हैं और इसी के साथ में पर्दा गिर जाता है। पर्दा गिर जाता है मतलब नाटक जो है वो ख़त्म हो जाता है। बिल्ली बच के भाग जाती है और सब बच्चे पकड़ो पकड़ो का शोर मचाते रहते हैं। और ये नाटक लिखा है रेखा जैन ने। आशा करती हूँ कि आपको ये नाटक अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके प्रश्न उत्तर हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके बच्चों, बाय।